नमाश्कार दोस्तों, रियल वेब में एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत थे, दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, फोटो इल्यूजन डिफ्यूजन AI अप्लिकेशन को आप अपने फोन में कैसे यूज करेंगे, तो गैस गर आप अप्लिकेशन को अपने फोन में open कर लेना है, तो जैसे ही अप इस अप्लिकेशन को अपने फोन में open करेंगे, open करने के बाद अप्लिकेशन न थोड़ा सा loading लेगा, और उसके बाद देखेंगे, यहां पर इस तरह का option आ जाएगा, तो आपको क्या काना हुग, नीचे की सा यहां पर आपको मिल जाएंगे तो इसके अंदर मैं आपको बता देता हूं कि फोटो इल्यूजन वाला जो आपको अगर इल्यूजन वाला फोटो एडिट करना तो कैसे करेंगे यह मैं आपको बता देता हूं इसके लाब आप देखेंगे तो बहुत सारे एडिटिंग के यहाँ पर अपनी photo editing करना चाहते है तो for example मैं यह वाली photo select करूँगा तो यह वाली मैंने photo यहाँ पर select कर लिए अब नीचे की सहर में देखेंगे theme का option मिलेगा ठीक है तो जो भी theme आप अपनी background में लेना चाहते है elysium के लिए तो यहाँ पर आप आप जो ले सकता है तो यहाँ पर कोई भी theme यहाँ पर आपको लेने आप ले सकते है मैंने यहाँ पर पहले ट्राइ करें भी देखा बहुत अच्छी तरीके से यहाँ इंतरो सुट ऑन चुका है और इस तरह से यह यहाँ पर यह photo light करके भी आपको बताऊंगा, तो अब यहां पर आपको save वाले बटन पे click करना होगा, जैसे save पे click करेंगे, उसके बाद यहां पर यह premium chart बताएगा, weekly 490 और 2950 annually यहां पर ठीक है, अगर आपको लेना है तो continue पे click करके आप ले सकते हैं, तो मैं ऐसे back करूँगा, उसके बाद फिर से एक बार save पे आपको click करना होगा, और उसके बाद यहां से यह photo gallery में save हो जागी, ठीक है, अब देख सकते हैं, यह complete तरीके से हो चुका है, और उसके बाद यहां पर हम gallery में जाएंगे, अब gallery में जाने के बाद यहां पर आप दोनों photo को एक साथ यहां पर compare कर सकते हो, ठीक ह तो इस तरह से guys अगर आप जो illusion वाला photo बनाना है, इस तरह से आप इस application की मदद से आप जो बना सकते हैं,